वीडिया चैनल से मिली और मैं आज समस्ताओं के हम दो इकठे हुए हैं हम सब मिलकर के एक आवाज के साथ इस बरबर हत्याकांड की निन्दा करें और सरकार को इसके लिए जिम्मेदार ठारा है यह बात नहीं थे कियो वोगने धिtland की सरकार और उनीट की परटी कि सरकार यहां प्य हिंद्र में है यह बंगे दे एक सोझ और साजिश के तह्त हो रही हैं इस प्रकार की रख जाये इस प्रकार का उत्त्वी रह.. हम यह अचानक कोई एक हरता नहीं पर लिदी जिए कमल वालिया नहीं मरे उनके जगा सचिन वालिया मर गए यह ऐसी बात नहीं थी कि कि वो उनको पता लग जाता कि यह कमल नहीं है सचिन है तो कुछ और हो जाता है कि यह वह वहां पर कारिकर नहीं होता ऐसा कुछ नहीं है यह जातीवादी अफ्रूई करन जो करना जारें अपने मुचिजाते लोगों का वो उनका एक लक्ष है। सांपरदाई बूईकरन करना जारें मुसलानों रोकाफले पे दरूप यह लक्ष है तो वो अपने बोल की तरफ बढ़ रहे हैं और उसका चुनावी समी करण बहुत दंग से बैठा रहे हैं वो चाहे कोई बाई पोल हो और चाहे कोई स्टेट पोल हो चाहे वो आने वाला 2019 का पोल हो तो कुल मिलाकर के इस राजनीती का मुकाबला तरने के लिए हम लोगों को भी अपना दोड़ी करण तरना चाहे है जो जातिवादी ताथते हैं उनकी खिलाफ और कोई भी जातिवादी ताथते हैं उसके खिलाफ हमें लाबत होना चाहे है जो सम्परदाइक्ता की खिलाफ है उनको एक्रुट होना पड़ेगा किसी भी संप्रदाय के हूँ और उसके साथ ही साथ जो आर्थिक मुद्धे हैं हमारे बुन्यादी मुद्धे हैं जिसकी वज़े से दलिद दलिद है तो क्यों इसलिए नहीं कि वो दलिद में पैदा हो जा लेकिन मून रूप से उसका शोष कुछों को लेकर के हमें आर्थिक मुद्धों को और पेज़ करना चाहिए जैसे कुजरात के अंदर जो मुना का काल हुआ उसके बाद उन्होंने जमीन के अधिकार का सवाल उठाया और उसमें कुछ उनको फड़ी बहुत प्रगती हुई है लेकिन हम इस तरह के जितने और मुद्धे हैं जिस पर हम देख रहे हैं रोज के इसाफ से इंसा हो रही है हम लोग को भी आगे बढ़कर के कुछांतिक मुद्धों को उठाना चाहिए उसके लिए अंगोलन को प्रदेश और पूरे देश के अंदर मैं कौंगा इस प्रकार का वाकार उन गहरा पर चला जा कि बड़ा यह आपर दिने में प्रदर्शन भोगा पर थे हैं तो मेरा कारिक्रफ तो 20 माई का मुझफ़र नगर का बना हुआ है वहां पर भी बड़ी सबाहने वाली तो मैं वहां उठाऊ हुआ है मिसारे मुद्धों को नजदी के सारण बूर के और 21 को मैं जीन जाओंगा बादर उठा हुआ हरियाना में लेकिन हम लोगों को अपने अपने तरीके से एक बड़े अंदोलन के रेंशे जैसे अभी एक अपरेल को हुआ दो सुरी दो अपरेल को हुआ स्थी के कानूं के संदर में सुप्रिम पोर्ट का जो दखल हो रहा था अभी भी है तो वो एक बहुत बड़ा संदेश देता है कि हम इन चीजों को चुप चाप नहीं बरदास कर रहे हैं बिदिन पूरा देश इस पर प्रिदिक दिया कर रहा है समास का हथा सब्सक्ता मिलक करके कर रहा है यह लिखाई पढ़ना चाहिए तो मैं इस बारे में इतने ही कमगा कि जो भी काईटरम बनाएं आप मुझे उसमें हिस्सेदार रखें मैं बदौन की मोर्चा जो हमारा संगठन है जो इंदुत वादी विजारदारा के विप्रीद है हम नहीं मानते उनको रुष्णु दिन से वो हमारा ग्रोथ करते हैं हम उनका ग्रोथ करते हैं तो वो सांप्रदाइक्ता की राजमीती को ही अपना एक धार्मी के जेंदा सामाजिक राजमीती के जेंदा बना करके चल रहे हैं और इस सांप्रदाइक्ता जातिवात का ग्रो पड़ेगा कि जातिवाद का पूर्ण समूल उच्छे एनाइई हिरेशन अफ कास्ट हम जातिवादी ताफ्तों के खिलाब आबाल उढ़ाते उढ़ाते स्वयम कहीं किसी जातिवाद में तो नहीं कर जाएं और यह अगे ध्यान रखना पड़ेगा यह हमारे अपने बीच में भी जातिवादी समिकरन है उच नीच का तो वो बिल्कुल उटा पड़ेगा इसलिए जातिवाद को मिटाना और फिर उसके द्वारा और कोई भी जैन्दी कहीं मनाई जाती है मालीजी अम्वेटकर की जैन्दी है 14 अप्रेल की वो कि वो दली की क्यों मनाए उनी का क्यों अगरे रहे सब को पूरे देश को मनाना है सब समिधान पूरे देश का है घीत अपिपल अब इंडिया जहां से शुरू होता है तो सब का है और फिर इसी तरह से रणा पताब की कोई जैन्दी बनानी है वो सब को मनानी चाहिए वो अके ठापर लोग क्यों मनाए जो बाटा गया है कि पलुषुराम द्रामनों का है तो रणा पताब ठापरों का है तो महिर शीवाल में की जो हैं उस समाज के ये क्या बढ़वारा ग्रफोविन सिंग और गुरू नानक सखो के हैं और ओकी किसी और के हैं जीज़स क्राइस्ट आप उसाहियों के हैं तो मौमत सहाब मुसल्मानों यह बड़वारा हमें मंजूर नहीं होना चाहिए और महापुरुष उसने कुछ प्रेड़ना दे रहा है और उस प्रेड़ना को लेकरके हम समाज को परिवर्तन की तरफ ले जा रहे हैं बदलने की तरफ ले जा रहे हैं जो बाटने वाली ताक्ते हैं वो समाज की दुश्मन ह हैं और उस महापुरुष की भी दुश्मन हैं जिसके नाम पर वो ठेकेदारी या दुकानदारी कर रहे हैं जन्यमाद्वाद्वाद्वाद्वाद्वाद्व झाल